Ashwani Taneja सर, ये जो पूरा सिनेरियो अब इस समय सामने है और पैसे का खेल है, Congress ये कह रही है कि भाई 30 वो कंपनियाँ जिन पर इनकम टैक्स का, आईईडी का छापा पड़ा, उन्होंने छापे के बाद 335 करोड़ रुपए दिए और टोटल ये जो डेटा है ये है पांच छह हजार पांच सौ छियासठ करोड़ का तो सीधे सीधे bjp का है और 1123 करोड़ का Congress का है।
जी। जी।
तो इसमें कितनी बड़ी मनी लॉन्ड्रिंग, कितना बड़ा पैसे का खेल, विदेशी पैसा, ये सब कुछ कितना समझ में आता है?
देखिए, सबसे बड़ी बात आपका, मैं इस सवाल पर आऊँ, एक बहुत महत्वपूर्ण बात की तरफ मैं आपका ध्यान लाना चाहूँगा। अगर हम, अगर एसबीआई की इस बात को ध्यान रखें कि उनको इतना समय चाहिए, 17 दिन भी काफी नहीं थे उनके लिए, मैं नोटिफिकेशन का पॉइंट नंबर 12 उसका पॉइंट 2 पढ़ूँगा, जो कि साफ-साफ कह रहा है amount of bonds not encashed within the validity period of 15 days shall be deposited by the authorised bank to prime minister relief fund. इसका मतलब क्या हुआ कि रियल टाइम बेसिस पर बैंक को मॉनिटर करना है।
इसको एक बार और पढ़ दीजिए। हाँ। हम्म, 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 हम्म।
हाँ, ये बहुत जरूरी बात है। बा-, अभी 12 की बात हो रही थी, मैं उसको दोबारा पढ़ता हूं। नोटिफिकेशन का point number 12, the amount of bonds not encashed within the validity period of 15 days shall be deposited by the authorised bank to the prime minister relief fund.
That's fine. Hmm.
इसका मतलब क्या हुआ कि उनको रियल टाइम बेसिस पर डेटा मॉनिटर करना है, और अगर ऐसा लगता है कि 15 दिन में एनकैश नहीं हुआ तो प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में जाएगा। तो जब रियल टाइम बेसिस पे डेटा मॉनिटर करना है तो डेटा रखा जाएगा, तो नहीं नहीं तो डेटा रखा जाएगा, और जब डेटा रखा जाएगा उसको पॉइंट टू पॉइंट मैच करना है कि कौन दे रहा है, कहाँ से जा रहा है और नहीं आ रहा है, तो 15 दिन में आपको प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में भेजना है।
ऑटोमेटिकली चला जाएगा। हम्म,
शैल, इसमें वर्ड है शैल, उसमें कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म,
Shall be deposited by the authorised bank to the prime minister. It is a spontaneous automatic process, इसमें कोई डिस्क्रिप्शन और ऑप्शन नहीं है।
हम्म। तो Ashwani Taneja, क्या मैं ये समझूं, क्या मुझे मेरी सामान्य बुद्धि आपकी इस पूरे, अ, आपके इस आर्ग्यूमेंट के बाद ये समझ रही है कि that means data exist, data है?
इसका मतलब यह हुआ, ऐसा तभी संभव है जब आप रियल टाइम बेसिस पे डेटा, यस यस एक्चुअली एग्जैक्टली डेटा तो है, अदरवाइज वो मॉनिटर कैसे होगा?
हाँ,
इतना ही बड़ी अमाउंट इन्वॉल्व है या एक एक पैसे का हिसाब होता है डिजिटली, डेटा तो रियल टाइम बेसिस पे अवेलेबल होना चाहिए।
हाँ, ठीक बात है। हम्म,
तो इसलिए ये दलील तो एसबीआई की ठीक नहीं लग रही है।
हम्म,
बाकी आप सब समझदार हैं, आगे उसको एनालाइज कर सकते हैं।
मैं आती हूँ मटो साहब। हाँ,
ऑफ कोर्स ये जितनी भी बातें हैं, आज ऑनरेबल supreme court ने बड़ी अच्छी बात सामने रखी है कि हमारे को ट्रांसपेरेंसी लानी है।
हाँ,
और वैसे भी जग जाहिर बात है, ये इतिहास बताता है कि कोई भी सिस्टम जो ओपेक होगा वो सड़ेगा, उसमें सड़ांध आएगी। इसलिए फ्री फ्लोइंग ट्रांसपेरेंट सिस्टम होना चाहिए। और ऑनरेबल supreme court सभी के, ये सिर्फ bjp की बात नहीं है, ये सभी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ होगा। अगर आपका सिस्टम ओपेक होगा तो मनी लॉन्ड्रिंग, काला बाजारी, काला धन,
लेकिन फिर अश्विनी, अश्विनी जिस समय ये शुरू हुआ, अश्विनी फिर एक सवाल ये भी वैलिड है, जिस समय शुरू हुआ उस समय चुनाव आयोग ने गलत बताया, उस समय आरबीआई ने गलत बताया, उस समय देश की सर्वोच्च अदालत ने भी गलत बताया, सबने कहा मनी लॉन्ड्रिंग होगी, काले पैसे का सफेद होगा, फिर भी आ गया। और अब उस पर और पर्दा डालने की तैयारी की और मिट्टी डाली जाए।
तो मैं इसको सिर्फ रूलिंग पार्टी से कनेक्ट नहीं करूंगा।
हम्म।
आप देखिए ये प्रोविजन जब से लाया गया, मतलब मेरे को तो तभी से समझ में नहीं आया कि ये प्रोविजन क्यों हर एक के लिए ये कानून है कि आपको अपना सब कुछ, अगर पचास हजार रुपए से ज्यादा मैं कुछ आज खरीदता हूं, मुझे अपनी केवाईसी देनी है, सब कुछ करना है, तो ऐसा क्यों कि जब पॉलिटिकल पार्टीज के डोनेशन की बात आ रही है तो आप कह रहे हैं आपको कोई हिसाब किताब नहीं देना, आप जितना मर्जी दीजिए।
हम्म।
तो ये जो डबल स्टैंडर्ड है, मुझे लगता है यही रूट पे ही हमें ठीक करना पड़ेगा इसको।
तो आपकी समझ से अश्विनी कितना समय लगना चाहिए डिजिटल इंडिया के दौर में देश के सबसे बड़े बैंक को 22,217 इलेक्टोरल बॉन्ड की इंफॉर्मेशन देने में supreme court को?
इंस्टेंट 24 आवर्स एट मैक्सिमम,
हम्म। सुकेश, अब मैं आपके पास आ रही हूं।
क्योंकि ऐसा कहीं नहीं था स्कीम में कि बैंक मेंटेन नहीं करेगा डेटा, ऐसा कहीं भी नहीं था स्कीम में कि बैंक डेटा मेंटेन नहीं करेगा, बल्कि स्कीम में बार-बार लिखा गया था कि बैंक डेटा मेंटेन करेगा, कहीं ऐसी कोई बात नहीं थी।
हाँ। हम्म।
हाँ, उसकी रिवलेशंस कब होगी, किन सर्कमस्टांसेस में होगी।
Ashwini, I took a pause after your after your remark. आपके रिमार्क के बाद 24 आवर, ये जो रिमार्क आया आपका, इसके बाद I had to take a pause.
जी।